परिचय।
पिताजी, क्या आपने देखा कि ये लिफ्ट सभी तलों पर नहीं रुक रही है?
मैंने देखा प्रेरणा, ये दूसरे, चौथे, छठवें, आठवें और दसवें तलों पर रुक रही है।
संख्याएँ दो, चार, छह, आठ और दस दो की गुणज हैं। सही है ना पिताजी?
बिल्कुल सही है प्रेरणा। क्या तुम जानती हो कि दो दो, चार, छह, आठ और दस संख्याओं का गुणनखंड भी है?
नहीं पिताजी, हमने स्कूल में अभी गुणनखंड सीखना शुरू ही किया है।
बच्चों, इस पाठ में आप गुणज और गुणनखंड के बारे में जानेंगे। आओ सीखें। गुणजों का परिकलन करना। उभयनिष्ठ गुणजों को पहचानना। शब्द की समस्याओं पर गुणजों की अवधारणाएँ लगाना। गुणनखंडों का परिकलन करना। उभयनिष्ठ गुणनखंडों को पहचानना। गुणनखंड आरेख बनाना। शब्द की समस्याओं पर गुणनखंडों की अवधारणाएँ लगाना। गुणजों को जानना। मिस रीता प्रेरणा की गणित की अध्यापिका हैं। वो गुणजों की अवधारणा को पढ़ाने के लिए अपने छात्रों के साथ एक खेल खेल रही हैं। वो तीन के गुणजों के साथ शुरू करती हैं। लगभग दस छात्र मिस रीता के आसपास खड़े हो जाते हैं। हर छात्र के पास तीस कंचे हैं। मिस रीता एक छात्र की ओर इशारा करती हैं। वो अपने मन में याद करता है कि तीन गुणा एक तीन होता है। वो उनके सामने बड़े रुमाल पर तीन कंचे रख देता है। मिस रीता एक दूसरे छात्र की ओर इशारा करती हैं। वो मन में पढ़ती है कि तीन गुणा दो छह होता है। वो उनके सामने पड़े रुमाल पर छह कंचे रख देती है। ये प्रक्रिया तब तक जारी रहती है जब तक कि दसवां छात्र उनके सामने पड़े रुमाल पर तीस कंचे नहीं रख देता। संख्याएँ तीन, छह, नौ, बारह, पंद्रह, अठारह, इक्कीस, चौबीस, सत्ताईस और तीस अन्य संख्या के साथ तीन के गुणन हैं। इस प्रकार वे सभी तीन के गुणज हैं। गुणजों की मूल बातें। एक संख्या के गुणज वे संख्याएँ होती हैं जो वास्तविक संख्या के साथ किसी अन्य संख्या का गुणन होती हैं। गुणजों को बेहतर ढंग से समझने के लिए आइए निम्न पर गौर करते हैं। गुणजों के तथ्य, उभयनिष्ठ गुणज एवं गुणजों के अनुप्रयोग। गुणजों के तथ्य।
अब हम गुणजों के कुछ दिलचस्प तथ्यों को जानेंगे। वेद प्रेरणा का छोटा भाई है। वो चार कंचों का एक बक्सा खरीदता है। वो कंचों की कुल संख्या को इस प्रकार बतलाता है, चार गुणे एक बराबर चार। प्रेरणा बिस्किट का एक पैकेट खरीदती है, जिसमें पाँच बिस्किट हैं। वो बिस्किटों की कुल संख्या को इस प्रकार बतलाती है, पाँच गुणा एक बराबर पाँच। रश्मि प्रेरणा की बड़ी बहन है। वो एक किलो आम घर लाती है, जिसमें छह आम होते हैं। वो आमों की कुल संख्या को इस प्रकार बतलाती है, छह गुणा एक बराबर छह। इन आंकड़ों से ये तो स्पष्ट हो जाता है कि हर संख्या खुद उस संख्या की गुणज होती है। वेद चार कंचों का एक और बक्सा खरीदता है। वो कंचों की कुल संख्या को इस प्रकार बतलाता है, चार गुणे दो बराबर आठ। प्रेरणा पाँच बिस्कुटों वाले दो पैकेट और खरीदती है। वो बिस्कुटों की कुल संख्या को इस प्रकार बतलाती है, पाँच गुणे तीन बराबर पंद्रह। रश्मि तीन किलो आम और खरीदती है, जिसमें हर एक किलो में छह आम हैं। वो आमों की कुल संख्या को इस प्रकार बतलाती है, छह गुणे चार बराबर चौबीस। इन आंकड़ों से ये स्पष्ट हो जाता है कि हर संख्या खुद की सबसे छोटी गुणज होती है। वेद चार कंचों का एक और बक्सा खरीदता है। कुल कंचों की संख्या है चार गुणे तीन बराबर बारह। प्रेरणा पाँच बिस्कुटों वाले दो पैकेट और खरीदती है। बिस्कुटों की कुल संख्या है पाँच गुणे पाँच बराबर पच्चीस। रश्मि तीन किलो आम और खरीदती है, जिसमें हर किलो में छह आम हैं। अब आमों की कुल संख्या है छह गुणे सात बराबर बयालीस। इन आंकड़ों से यह स्पष्ट हो जाता है कि एक संख्या के नए गुणजों को इस संख्या में एक नई संख्या से गुणा करके तैयार किया जा सकता है। इस तरह एक संख्या के अनंत गुणज होते हैं। उभयनिष्ठ गुणज। रीमा और प्रेरणा एक खेल खेल रही हैं। रीमा सड़क पर लाल रंग और हरी रंगों की कारों को गिनेगी। वो उन्हें तीन के गुणज के रूप में बताने का प्रयास करेगी। प्रेरणा सड़क पर लाल रंग और हरी रंग की बसों को गिनेगी। वो उन्हें छह के गुणज के रूप में बताने का प्रयास करेगी। रीमा बारह लाल रंग की कारें और अठारह हरी रंग की कारें देखती है। वो उन्हें इस प्रकार दर्शाती है। तीन गुणे चार बराबर बारह, तीन गुणे छह बराबर अठारह।
प्रेरणा 18 लाल रंग की बसें और 24 हरे रंग की बसें देखती है। वो उन्हें इस प्रकार दर्शाती है। छह गुणा तीन बराबर अट्ठारह, छह गुणा चार बराबर चौबीस। अट्ठारह, तीन और छह दोनों का गुणज है। इस तरह के गुणजों को उभयनिष्ठ गुणजों के रूप में जाना जाता है। प्रेरणा और उसकी माँ एक गुलाब के बगीचे में है। प्रेरणा देखती है कि एक क्षेत्र में लाल रंग के गुलाब के पौधे प्रत्येक पंक्ति में बारह पौधों वाली दो पंक्तियों के क्रम में लगाए गए हैं। एक दूसरे क्षेत्र में पीले रंग के गुलाब के पौधे प्रत्येक पंक्ति में आठ पौधों वाली तीन पंक्तियों के क्रम में लगाए गए हैं। और एक और दूसरे क्षेत्र में गुलाबी रंग के गुलाब के पौधे प्रत्येक पंक्ति में छह पौधों वाली चार पंक्तियों के क्रम में लगाए गए हैं। चौबीस, दो, तीन, चार, छह, आठ और बारह का एक गुणा छह। गुणजों के अनुप्रयोग। आइए अब हम कुछ शब्द की समस्याओं पर गुणजों की अवधारणा लगाते हैं। वेद, प्रेरणा और रश्मि अपने घर की ओर पट्टियों पर दौड़ रहे हैं। चौथी पट्टी से शुरू करते हुए वेद एक बार में दो कदम चलता है। प्रेरणा एक बार में चार कदम चलती है और रश्मि एक बार में छह कदम चलती है। चौबीसवें कदम पर अपने घर पहुँच जाने से पहले किस अगले कदम पर वे तीनों एक साथ होंगे? वेद के कदम चौथे, छठे, आठवें, दसवें, बारहवें, चौदहवें, सोलहवें, अठारहवें, बीसवें, बाईसवें और चौबीसवें हैं। चार, छह, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस और चौबीस दो के गुणज हैं। प्रेरणा के कदम आठवें, बारहवें, सोलहवें, बाईसवें और चौबीसवें हैं। आठ, बारह, सोलह, बीस और चौबीस चार के गुणज हैं। रश्मि के कदम बारहवें, अठारहवें और चौबीसवें हैं। बारह, अठारह और चौबीस छह के गुणज हैं। बारह, दो, चार और छह का प्रथम उभयनिष्ठ गुणज है। इस तरह वे बारहवें कदम पर मिलेंगे। गुणन खंडों को जानना। मिस रीता प्रेरणा की गणित की अध्यापिका गुणन खंडों की अवधारणा को समझाने के लिए अपने छात्रों के साथ एक और खेल खेल रही हैं।
मिस रीता एक छात्र को बुलाती हैं और एक पहाड़ा सोचने के लिए उससे कहती हैं, जिसमें बारह एक गुणन के रूप में दिखाई दे। साथ ही वो उसे उस पहाड़े की संख्या अनुसार रखी हुई बहुत सी पीले रंग की गेंदों को उठाने के लिए कहती हैं। छात्र दो पीले रंग की गेंदें उठाता है, अर्थात उसने दो का पहाड़ा सोचा था। वो चार और छात्रों के साथ इस अभ्यास को दोहराती हैं, जिसके परिणाम स्वरूप दो, तीन, चार, छह और बारह प्राप्त होते हैं, अर्थात दो, तीन, चार, छह और बारह बारह के गुणज हैं। गुणनखंडों की मूल बातें। एक संख्या के गुणनखंड वे संख्याएँ होती हैं जो वास्तविक संख्या को भाग देने से प्राप्त होती हैं तथा शेष शून्य होता है। गुणनखंडों को बेहतर समझने के लिए आइए देखते हैं। गुणनखंडों के तथ्य। उभयनिष्ठ गुणनखंड। गुणनखंड आरेख और गुणनखंडों के अनुप्रयोग। गुणनखंडों के तथ्य। आइए अब हम गुणनखंडों के बारे में कुछ दिलचस्प तथ्यों को देखते हैं। प्रेरणा अपने जन्मदिन पर उसकी माँ को दस लाल गुलाबों का एक गुच्छा देती है। प्रेरणा की माँ उन सबको एक फूलों के गुलदस्ते में रख देती है। हम इस व्यवस्था को निम्नानुसार व्यक्त कर सकते हैं। दस गुणा एक बराबर दस। प्रेरणा की माँ एक अलग व्यवस्था बनाने का प्रयास करती हैं। वो दस फूलदानों में हर एक में एक गुलाब रखती हैं। हम इस व्यवस्था को निम्नानुसार व्यक्त कर सकते हैं। एक गुणा दस बराबर दस। एक और दस दस के गुणनखंड हैं। एक प्रत्येक संख्या का गुणनखंड होता है। प्रत्येक संख्या उसका खुद का एक गुणनखंड होती है। प्रेरणा की माँ एक और अलग व्यवस्था बनाने का प्रयास करती है। वो पाँच फूलदानों में हर एक में दो गुलाब रखती है। हम इस व्यवस्था को निम्नानुसार व्यक्त कर सकते हैं। दो गुणा पाँच बराबर दस। प्रेरणा की माँ एक और अलग व्यवस्था बनाने का प्रयास करती हैं। वो दो फूलदानों में हर एक में पाँच गुलाब रखती हैं। हम इस व्यवस्था को निम्नानुसार व्यक्त कर सकते हैं। पाँच गुणे दो बराबर दस। दो और पाँच दस के भी गुणनखंड होते हैं। क्योंकि और अधिक व्यवस्थाएँ संभव नहीं है, अतः ये स्पष्ट है कि दस के केवल चार गुणनखंड एक, दो, पाँच और दस हैं।
इस तरह हम कह सकते हैं कि एक संख्या के गुणनखंड सीमित होते हैं और एक संख्या स्वयं का सबसे बड़ा गुणनखंड होती है, उभयनिष्ठ गुणनखंड। प्रेरणा के दादाजी प्रेरणा को आइसक्रीम के लिए पाँच रुपए देते हैं। वो आइसक्रीम की दुकान पर जाती है और पाँच रुपए से अपनी पसंदीदा नारंगी आइसक्रीम खरीदती है। हम इसे इस तरह से बता सकते हैं। एक गुणे पाँच बराबर पाँच। एक हफ़्ते के बाद वो प्रेरणा को दस रुपए देते हैं। इस बार वो दो नारंगी आइसक्रीम खरीदती है। हम इसे इस तरह से बता सकते हैं। दो गुणा पाँच बराबर दस। अगले हफ़्ते वो उसे पंद्रह रुपए देते हैं। वो तीन नारंगी आइसक्रीम खरीदने का निर्णय लेती है। हम इसे इस तरह से बता सकते हैं। तीन गुणा पाँच बराबर पंद्रह। ये स्पष्ट है कि पाँच पाँच, दस और पंद्रह का एक गुणनखंड है। इस तरह के गुणनखंड उभयनिष्ठ गुणनखंड के रूप में जाने जाते हैं। गुणनखंड आरेख। आइए अब हम गुणनखंड आरेख की सहायता से 18 के गुणनखंड बताते हैं। 18 को 9 और 2 के गुणनखंडों के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। हम 18 से दो शाखाएँ खींचते हैं, एक को 9 के रूप में और दूसरी को 2 के रूप में चिन्हित करते हैं। 9 को 3 व 3 के गुणन के रूप में लिखा जा सकता है। हम 9 में से दो शाखाएँ खींचते हैं, दोनों को 3 के रूप में चिन्हित करते हैं। 3 को केवल एक गुणा तीन के रूप में लिखा जा सकता है। दो को केवल एक गुणा दो के रूप में लिखा जा सकता है। इसलिए हम इन गुणनखंडों को छोड़ देते हैं। 18 के लिए अब गुणनखंड आरेख तैयार है। हम 18 को 3, 3 और 2 के गुणन के रूप में लिख सकते हैं। 18 को 6 और 3 के गुणन के रूप में भी व्यक्त किया जा सकता है। हम 18 से दो शाखाएँ खींचते हैं, एक को 6 के रूप में और दूसरी को 3 के रूप में चिन्हित करते हैं। 6 को 2 और 3 के गुणन के रूप में लिखा जा सकता है। हम 6 से दो शाखाएँ बनाते हैं, एक को 2 के रूप में और दूसरी को 3 के रूप में चिन्हित करते हैं। गुणनखंड आरेख तैयार है। अब हम 18 को फिर से 2, 3 और 3 के गुणन के रूप में लिख सकते हैं। गुणनखंडों के अनुप्रयोग।
आइए अब हम कुछ शब्दों की समस्याओं के लिए अवधारणा लगाते हैं। प्रेरणा के पास एक चार्ट पेपर है, जो चार फीट लंबा और छह फीट चौड़ा है। उसे चार्ट पेपर पर तस्वीरें चिपकानी हैं। उसके पास हर तस्वीर अलग-अलग आयामों की हैं। दो फीट बाय दो फीट, तीन फीट बाय तीन फीट और दो फीट बाय पाँच फीट। उन्हें काटकर छोटी किए बिना वो चार्ट पेपर पर किस आकार की तस्वीरें चिपका सकती है। आइए हम जांच करते हैं कि तस्वीरों के आयाम चार्ट पेपर के आयामों के गुणनखंड हैं अथवा नहीं। पहली तस्वीर के आयाम चार्ट पेपर के आयामों का एक गुणनखंड है। इस तरह प्रेरणा तस्वीरों को काटे बिना चार्ट पेपर पर दो फीट बाय दो फीट के आयामों की तस्वीरें चिपका सकती है। आओ खेलें। क्लिक करें और कॉलम क की वस्तुओं का कॉलम ख की वस्तुओं से मिलान करें। हमने क्या चर्चा की? एक संख्या के गुणज वे संख्याएं होती हैं जो वास्तविक संख्या के साथ अन्य संख्याओं का गुणन होती हैं। प्रत्येक संख्या खुद का सबसे छोटा गुणज होती है। एक संख्या के अनंत गुणज होते हैं। उभयनिष्ठ गुणज वे संख्याएं हैं जो एक से अधिक संख्याओं के गुणज होते हैं। एक संख्या के गुणनखंड वे संख्याएं होती हैं जो वास्तविक संख्या को भाग देने से प्राप्त होती हैं तथा शेष शून्य होता है। प्रत्येक संख्या खुद का सबसे बड़ा गुणनखंड होती है। एक संख्या के गुणनखंड सीमित होते हैं। उभयनिष्ठ गुणनखंड वे संख्याएं हैं जो एक से अधिक संख्याओं के गुणनखंड हैं। एक संख्या के गुणनखंडों को गुणनखंड आरेख की सहायता से व्यक्त किया जा सकता है।